पुल्वामा हमले में शहीद हुए जवानों के पार्थियों शरीर आज उनके पैतरग घर पहुँचे शहीदों के शवों को देखने वाली हर एक आख फ़राई, गलास सोग गया मा दोड़ते हुए अपने बेटे के सीने से लिपट गई, लेकिन उसके मुह से एक चीख तक नहीं निकली पतनी ने चाहा कि वह अपना सारा दर्द आसूम में बहा दे, लेकिन वह भी मौन पड़ गई मासूम बच्चों को तो समझ ही नहीं आया कि उसके पिता को क्यों इस तरह फूलों से सजा कर ले जाया जा रहा है यूपी के बारा सपूतों ने भी अपने लहों से दीश का करज अदा किया और भारतवासियों को अपना करजदार बना दिया चाहे आगरा हुए या फिर वारासि शामरी देवरिया, कनोज, कानपुर, चंदौली और भी शहर है यहां के रहने वाले इन जवानों ने कश्मीर के पुल्वामा में अपनी शहादत दी आग जब उनकी शौ यात्रा निकली तो उनके अंतिम दर्शन के लिए जन सहलाब उमड़ पड़ा वंदे महत्रम के नारों से यात्रा उंजो थी किंद्री मंतरी महेश शर्मा और बीजेपी प्रदेश अध्याक्षन महेंदर नाथ पांडे वारा नसी में शहीद रवीश यादो की अंतिम यात्रा में उनके पार्थियु शरीर को नमन करने पहुचे वही उन नाव में शहीद जवान अजीत कुमार की अंतिम विदाई में उनके पार्थियु शरीर के साथ नौजवानों में सेलफी खीचने की होड़ देखने को मिली चन्दौली में शहीद अउधिश यादों का पार्थियु शरीर जब उनके घर पहुँचा तो आक्रोशित लोगों ने जवानों की शहाधर पर राजनिती नहीं बलकि बड़ा बदला लेने की मांग की ऐसा ही कुछ नजारा शामली देवरिया करनोज कानपूर में भी देखने को मिला हर जगे शहीदों के अंतिम दर्शन के लिए लोगों का हुजूम उमड़ पड़ा